दोस्तों नमस्कार, हाजिर है एक बार फिर से आज की बड़ी और ताजा खबरों के साथ। बस आपसे निवेदन है, कृपया वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी बटन जरूर दबा दें। वहीं पहली बड़ी खबर, Akhilesh yadav ने योगी सरकार पर बोला जोरदार हमला, कहा दूसरे कार्यकाल में अपराध की रफ्तार हुई दोगुनी। आपको बता दें कि यूपी में एक तरफ एनकाउंटर के डर से अपराधियों का सरेंडर हो रहा है, तो दूसरी तरफ कई जिलों में सनसनीखेज वारदातें भी सामने आ रही हैं। इन्हीं वारदातों को लेकर Akhilesh yadav ने योगी सरकार पर जमकर हमला बोला। प्रयागराज में दरोगा के बेटे की हत्या और जौनपुर में मंदिर पर गांजा पीने का विरोध करने पर हुई फायरिंग की खबरों के बीच Akhilesh yadav ने कहा कि यूपी में भाजपा के दूसरे कार्यकाल में अपराध की रफ्तार दोगुनी हो गई है। Akhilesh yadav ने कहा कि बैंक लूट, लॉकर चोरी, बलात्कार, गोलीकांड और हत्या की घटनाएं निरंतर बढ़ती जा रही हैं और अपराधियों की दबंगई चरम पर है। Akhilesh yadav ने कहा कि यूपी में अपराध की अब बुलेट ट्रेन दौड़ रही है। और बड़ी खबर, लोकसभा के बाद अब राज्यसभा में भी पारित हुआ दिल्ली नगर निगम संशोधन विधेयक, केंद्र को मिलेंगी कई शक्तियां। आपको बता दें कि लोकसभा के बाद अब राज्यसभा में भी दिल्ली नगर निगम संशोधन विधेयक 2022 ध्वनि मत से पारित हो गया है। 30 मार्च को लोकसभा में यह संशोधन विधेयक पारित हो गया था। विधेयक को पेश करते हुए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि एमसीडी के साथ में Aam aadmi party ने सौतेला व्यवहार किया है। तीनों क्षेत्रों में सुचारू रूप से काम करने के लिए एमसीडी का विलय जरूरी है। उन्होंने कहा कि दिल्ली में संसद भवन, प्रधानमंत्री आवास और दूतावास जैसे महत्वपूर्ण स्थान हैं। ऐसे में एमसीडी का सुचारू रूप से काम करना जरूरी है। दिल्ली की अरविंद केजरीवाल सरकार की ओर इशारा करते हुए गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि इस समय कानून को लाने के लिए संवैधानिक क्षमता पर सवाल उठाए गए हैं। हमें सत्ता का भूखा कहने वालों को खुद आईने में अपनी तस्वीर देखनी चाहिए। आपको बता दें कि राज्यसभा से भी अब ये विधेयक पारित हो गया है। अब राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद ये कानून में बदल जाएगा। इसके बाद तीनों एमसीडी का दिल्ली में विलय करके एक ही नगर निगम बनाया जाएगा। इसके अलावा दिल्ली के पार्षदों को कम करके दो सौ बहत्तर से ढाई सौ तक सीमित कर दिया जाएगा। इस कॉरपोरेशन को दिल्ली नगर निगम के नाम से जाना जाएगा। केंद्र सरकार ही फैसला करेगी कि नगर निगम में कितने पार्षद होंगे और कितनी सीटें आरक्षित की जाएंगी। इसके अलावा केंद्र सरकार का सैलरी व अन्य सुविधाओं पर नियंत्रण होगा। नए विधेयक में यह भी कहा गया है कि एमसीडी कमिश्नर सीधे केंद्र सरकार को जवाबदेह होगा। कानून बनने और एमसीडी के विलय के बाद दिल्ली सरकार की भूमिका बहुत सीमित हो जाएगी। और बड़ी खबर, सेना भर्ती परीक्षा स्थगित करने से युवाओं में आया उबाल, जंतर मंतर पर दिया धरना। आपको बता दें कि भारतीय सेना में जाने के इच्छुक सैकड़ों युवाओं ने सेना भर्ती परीक्षा स्थगित करने को लेकर दिल्ली के जंतर मंतर पर धरना देकर अपना विरोध दर्ज कराया। युवाओं ने प्रधानमंत्री nerendra modi और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह से सेना भर्ती परीक्षा जल्द शुरू कराने का आग्रह किया। आपको बता दें कि इस दौरान भारतीय सेना में शामिल होने का इच्छुक एक युवा सुरेश भिंचर राजस्थान के सीकर से दिल्ली में एक प्रदर्शन में शामिल होने के लिए 50 घंटे में 350 किलोमीटर दौड़कर पहुंचा। सेना में जाने के इच्छुक युवाओं ने भर्ती परीक्षा स्थगित करने को लेकर दिल्ली के जंतर मंतर पर धरना देकर अपना विरोध दर्ज कराया है और युवाओं ने सरकार से सेना भर्ती परीक्षा जल्द शुरू कराने का आग्रह किया है। और बड़ी खबर, राशन की दुकानों से अनाज लेने वालों के लिए इसी महीने से मिलेगी बड़ी सौगात, सभी को मिलेगा हेल्थ कार्ड। ये आपको बता दें कि यूपी में राशन दुकानों से अनाज लेने वाले गरीबों को इस महीने एक और बड़ी सौगात मिलने जा रही है। राशन दुकानों से ही गरीबों का हेल्थ कार्ड भी बनेगा। ये सुविधा प्रदेश के 40 लाख से अधिक अंत्योदय कार्ड धारकों को मिलेगी। उन्हें मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना का लाभ देने के लिए state agency comprehensive health and integrated services द्वारा इसी माह विशेष अभियान शुरू करने की तैयारी कर ली गई है। हर राशन की दुकान पर कियोस्क लगाकर अंत्योदय कार्ड धारकों को मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत पंजीकृत किया जाएगा। मुख्यमंत्री Yogi adityanath सरकार ने अपने पिछले कार्यकाल में राज्य के सभी अंत्योदय कार्ड धारकों को मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना का लाभ देने का फैसला किया था। 22 जुलाई 2021 को इस संबंध में कैबिनेट से प्रस्ताव भी स्वीकृत हुआ था। योजना के तहत सभी अंत्योदय कार्ड धारकों को पांच पांच लाख रुपए का मुफ्त इलाज की सुविधा मिलेगी। आपको बता दें कि पदाधिकारियों की माने तो अभी तक करीब 25 फीसदी अंत्योदय कार्ड धारकों के कार्ड बनाए जा चुके हैं। राज्य सरकार की प्राथमिकता में होने के कारण अब इस काम को तेजी से निपटने का फैसला लिया है। इसलिए सभी राशन की दुकानों पर कियोस्क लगाकर गरीबों के कार्ड बनाए जाने का विशेष अभियान चलाने का निर्णय लिया गया है। ये अभियान इसी महीने के अंतिम सप्ताह में शुरू होगा। और बड़ी खबर, अनिल विज का बड़ा ऐलान, बोले चंडीगढ़ में हमने रखा है अंगद का पैर, पीछे नहीं हटेगा। हरियाणा विधानसभा में प्रस्ताव हुआ पारित। ये आपको बता दें कि पंजाब और हरियाणा के बीच में चंडीगढ़ को लेकर चल रहा वाक युद्ध खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। इसी बीच हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने राज्य विधानसभा के एक दिवसीय विशेष सत्र के दौरान प्रस्ताव पारित किया और कहा कि हरियाणा राजधानी क्षेत्र चंडीगढ़ पर अपना अधिकार बरकरार रखे हुए है। साथ ही उन्होंने इस मुद्दे से संबंधित सभी चिंताओं को दूर किए जाने तक केंद्र सरकार से मुद्दे पर कोई भी कदम नहीं उठाने का आग्रह किया है। वहीं हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज ने भी इस मामले पर अपना बयान दिया है। दरअसल हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने हरियाणा विधानसभा के विशेष सत्र के दौरान ये प्रस्ताव पेश किया। उन्होंने पंजाब पुनर्गठन अधिनियम से संबंधित सभी चिंताओं को दूर किए जाने तक केंद्र सरकार से मुद्दे पर कोई भी कदम नहीं उठाने का आग्रह किया है। सदन ने केंद्र सरकार से उच्चतम न्यायालय के आदेश के अनुरूप सतलुज यमुना लिंक नहर के निर्माण के लिए कदम उठाने का भी अनुरोध किया है। प्रस्ताव में कहा गया है कि सदन पंजाब विधानसभा में 1 अप्रैल को पारित प्रस्ताव पर चिंता व्यक्त करता है। आपको बता दें कि वहीं अनिल विज ने साफ कर दिया है कि चंडीगढ़ में हमने अंगद का पैर रखा है जो पीछे नहीं हटेगा।
और बड़ी खबर, मुंबई भूमि घोटाले में ईडी का बड़ा एक्शन, संजय राउत के परिवार की 11 करोड़ रुपए की संपत्ति हुई कुर्क। आपको बता दें कि प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने मुंबई भूमि घोटाले में बड़ी कार्रवाई करते हुए शिवसेना नेता संजय राउत के परिवार की करीब 11 करोड़ रुपए की संपत्ति को कुर्क कर लिया। इसमें अलीबाग और दादर में बने संजय राउत की पत्नी के फ्लैट भी शामिल हैं। आपको बता दें कि प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने संजय राउत के परिवार की ग्यारह करोड़ रुपए की संपत्ति को कुर्क कर लिया है। और बड़ी खबर, ईडी के एक्शन पर जमकर भड़के संजय राउत, बोले बाला साहेब ठाकरे का चेला हूं, गोली मार दो पर झुकूंगा नहीं। ये आपको बता दें कि शिवसेना के नेता संजय राउत ने प्रवर्तन निदेशालय की कार्रवाई पर तीखी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने ईडी की ओर से अपना फ्लैट और प्लॉट कुर्क किए जाने को लेकर कहा कि भले ही मुझे गोली मार दी जाए या फिर जेल भेज दिया जाए, पर मैं चुप नहीं बैठूंगा। संजय राउत ने कहा कि मैं बाला साहेब ठाकरे का चेला हूं, झुकूंगा नहीं। संजय राउत ने ईडी की कार्रवाई को बदले का एक्शन बताया। उन्होंने कहा कि ये जो कुछ भी हो रहा है वो सब बदले की कार्रवाई से हो रहा है। मुझे पहले ही धमकियां मिल रही थी कि यदि आप महाराष्ट्र की सरकार को गिराने में सहयोग नहीं करोगे तो फिर केंद्र एजेंसियों की कार्रवाई होगी। बेहद तल्ख अंदाज में दिख रहे शिवसेना के राज्यसभा सांसद ने कहा कि हम डरने वाले नहीं हैं, चाहे हमें गोली मार दो, प्रॉपर्टी जब्त कर लो या फिर जेल भेज दो। संजय राउत ने ईडी की कार्रवाई को बदले का एक्शन बताया है। और बड़ी खबर, सात राज्यों के लोगों पर मंडरा रहा खतरा, मौसम विभाग ने अगले पांच दिनों के लिए जारी की चेतावनी। आपको बता दें कि देश के उत्तरी राज्यों में लगातार बढ़ती गर्मी ने लोगों के पसीने छुड़ा रखे हैं। लोग टकटकी लगाए बारिश का इंतजार कर रहे हैं। इसी बीच मौसम विभाग ने बड़ी चेतावनी जारी कर दी है। मौसम विभाग ने कहा कि अगले पांच दिनों तक हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, जम्मू डिवीजन, हिमाचल प्रदेश और मध्य प्रदेश में लू चलेगी। ऐसे में लोग बिना वजह बाहर निकलने से बचें। अगर कहीं बाहर निकलना जरूरी हो तो साथ में पानी और सिर पर छतरी या फिर कपड़े का इंतजाम जरूर कर लें। आपको बता दें कि आने वाले पांच दिन बेहद ही कड़ी धूप पड़ेगी। और बड़ी खबर, कर्नाटक में हिजाब के बाद अब गरमाया अजान का मुद्दा, मुख्यमंत्री बोले कि धार्मिक स्थलों से हटाए जाने चाहिए लाउड स्पीकर। यहाँ आपको बता दें कि महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना प्रमुख राज ठाकरे के बयान के बाद महाराष्ट्र में लाउड स्पीकर पर अजान को लेकर फिर से बहस शुरू हो गई है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने भी इस मामले में बयान दिया है। इससे पहले कर्नाटक के मंत्री के एस ईश्वरप्पा ने कहा कि राज्य में मस्जिदों के ऊपर लाउड स्पीकर लगाकर अजान करने संबंध में एक हल निकालने की जरूरत है। कर्नाटक के मुख्यमंत्री ने इस मामले में कहा कि नियम केवल अजान के लिए नहीं है, बल्कि जहां भी लाउड स्पीकर लगाए जाते हैं उनको संज्ञान में लेकर कार्रवाई होनी चाहिए। पिछले साल हाईकोर्ट ने धार्मिक स्थानों पर लाउड स्पीकर न लगाने की बात। और बड़ी खबर, नवजोत सिंह सिद्धू को नहीं मिलेगा एक और मौका, नया नेता बनेगा प्रदेश अध्यक्ष। ये आपको बता दें कि पंजाब विधानसभा चुनाव में Congress की करारी हार के बाद भी नवजोत सिंह सिद्धू खुद को एक बार फिर से प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाने के लिए लॉबिंग कर रहे हैं, लेकिन हाईकमान उन्हें एक और मौका देने के मूड में नहीं है। सोनिया गांधी ने आज पंजाब के पार्टी सांसदों की मीटिंग दिल्ली में बुलाई है। माना जा रहा है कि इस बैठक में वो प्रदेश अध्यक्ष के लिए नए चेहरे पर चर्चा कर सकती हैं। नए प्रदेश अध्यक्ष के नामित होने से पहले सूबे में कई ग्रुप एक्टिव हैं, लेकिन माना जा रहा है कि इस बार हाईकमान नए चेहरे पर ही दाव चलने के मूड में है। इसकी वजह यह है कि पार्टी लीडरशिप किसी भी तरीके की गुटबाजी से बचना चाहती है। अगली बड़ी खबर, सोनिया गांधी ने गुटबाजों को दिया सख्त संदेश, कहा Congress की मजबूती लोकतंत्र में जरूरी। आपको बता दें कि Congress अध्यक्ष सोनिया गांधी ने कहा कि हमारा एक बार फिर मजबूती से उभरना सिर्फ हमारे लिए ही नहीं बल्कि लोकतंत्र और समाज के लिए भी बेहद अहम है। पार्टी सांसदों के साथ में मीटिंग में सोनिया गांधी ने NDA सरकार की आलोचना करते हुए कहा कि वो ज्यादा से ज्यादा डर फैलाने और धमकाने की कोशिश कर रही है। उन्होंने कहा कि यूक्रेन से जिन छात्रों को भारत लाया गया है उनका करियर कैसे सुरक्षित रहे, इस बात की चिंता भी सरकार को करनी चाहिए। सोनिया गांधी का यह बयान पार्टी की ओर से आयोजित होने वाले चिंतन शिविर से पहले आया है। इस शिविर में यूपी, पंजाब समेत पांच राज्यों में पार्टी की करारी हार को लेकर मंथन किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, इधर अरविंद केजरीवाल गुजरात से लौटे, उधर भाजपा में शामिल हो गए करीब डेढ़ सौ Aam aadmi party के नेता। ये आपको बता दें कि गुजरात में Aam aadmi party को बड़ा झटका लगा है। खबर है कि पार्टी के करीब डेढ़ सौ नेता और कार्यकर्ताओं ने भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया है। अकेले Aam aadmi party ही नहीं, इस दौरान Congress को भी नुकसान उठाना पड़ा है। पार्टी के कई सदस्यों ने भाजपा में शामिल होने का फैसला किया है। खास बात यह है कि इतनी बड़ी संख्या में Aam aadmi party नेताओं ने दल तब बदला है जब एक दिन पहले ही राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान के साथ में दो दिनों के गुजरात दौरे से लौटे हैं। कहा जा रहा है कि मार्च में ही Aam aadmi party के सैकड़ों नेताओं ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। अगली बड़ी खबर, महंगाई पर संसद में चर्चा होने की संभावना नहीं, लोकसभा में सरकार और विपक्ष के बीच में नहीं बन पाई सहमति। ये आपको बता दें कि विपक्ष लगातार महंगाई के मसले पर संसद के दोनों सदनों में चर्चा की मांग कर रहा है। इस मुद्दे पर राज्यसभा की पूरी कार्यवाही हंगामे की भेंट चढ़ गई। वहीं लोकसभा में आज जमकर हंगामा हुआ। विपक्ष की इसी मांग को देखते हुए पिछले हफ्ते हुई लोकसभा की कार्य मंत्रणा समिति की बैठक में यह तय हुआ था कि चार अप्रैल से शुरू हो रहे सत्र के आखिरी हफ्ते में इस मुद्दे पर चर्चा करवाई जाएगी। हालांकि आज हुई लोकसभा की कार्य मंत्रणा समिति में सरकार और विपक्ष के बीच में चर्चा की तारीख और समय को लेकर सहमति नहीं बन पाई। समिति की बैठक में मौजूद विपक्षी सांसद के मुताबिक सरकार चर्चा का कोई भी समय तय नहीं कर सकी। सूत्रों के मुताबिक विपक्ष के सांसदों ने इस पर अपनी कड़ी नाराजगी जताते हुए कहा कि सरकार पर कैसे भरोसा किया जाए। पिछले कुछ दिनों से लगातार पेट्रोल और डीजल समेत अन्य जरूरी सामानों की कीमतों में बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है। दो हफ्तों में पेट्रोल की कीमत नौ रुपए बीस पैसे प्रति लीटर बढ़ चुकी है। आज ही Congress संसदीय दल की बैठक में सोनिया गांधी ने महंगाई को लेकर मोदी सरकार को निशाने पर लिया है। उन्होंने पार्टी नेता और कार्यकर्ताओं से कहा कि महंगाई के खिलाफ अभियान जारी रखा जाए। ये थी अब तक की बेहद बड़ी खबरें। यदि आप भी चाहते हैं कि महंगाई को कम किया जाए तो इस वीडियो को लाइक कर अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी बटन जरूर दबा दें। जल्दी मिलते हैं बड़ी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।